वेलकम दोस्तों हमारे चैनल Facts Universe में आपका स्वागत है क्या आपको पता है जो बोतल आपको स्क्रीन पर दिख रही है इसका प्राइस कितना होगा और क्या आपको पता है दुनिया में अब तक का बनाया गया सबसे महिंगा अबजेक्ट कौन सा है Fact No.1 से शुरू करते हैं दोस्तों जापान में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसे पहले तो बंद करने का नोटीज दे दिया गया था क्योंकि उस स्टेशन पर कोई भी नहीं आता था वहाँ पर ट्रेंड को रोप कर टाइम वेस्ट होता था लेकिन फिर वहाँ के अधिकारियों ने देखा कि एक स्टेशन है जो रोज उस ट्रेंड से अपने कॉलेज जाता था तक स्टेशन अधिकारियों ने फैसला किया कि जब तक स्टूडेंट का ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुता तब तक स्टेशन को चालू रखा जाएगा वहाँ की गवन्मेंट ने अपने एक स्टूडेंट की पढ़ाई खराब नहों इसलिए उन्हों ने पूरे स्टेशन को घाटे में रख कर भी चालू रखा फैक्ट नमबर तू दोस्तों एक बार वियतनाम के युद्ध में एक अमेरिकी स्नाइपर ने खुद को तीन दिन तक 2000 मीटर खुले मैदान में दुश्मन के जनरल को एक गोली मारने के लिए एक जगए बिना हिले एक ही स्टिथी में इंतिजार किया था और फिर गोली मार क अपना काम करके वापिस प्रिया गया और किसी को भनक तक नहीं लगी दोस्तों आप पग जी गेम को तो जानते ही होंगे क्या आपको पता है पग जी गेम के नाम एक साथ बहुत सारे प्लेयर्स के खेलने का वाल रिकॉर्ड है इसमें एक बार 13,45,857 प्लेयर्स एक साथ ख किसी काइंगे लेकिन एक सेकंड क्या आपको पता है इस बोतल का प्राइस कितना होगा चलिए मैं बताता हूँ दोस्तों इस बोतल का प्राइस 45,35,75 रुपए है और क्या आपको पता है इसके पानी के अंदर 5000 일반 ग्राम की सोने की 10 मिली रुपी है और इस बोतल को हाथों से जाता है वो भी 24 केरट सोने से कवर करके फैक्ट नमबर फाइव दोस्तों आप इंप्रिकेटर को तो जानते ही होंगे इनका नाम हासिम अमला है क्या आपको पता है इन्हें अपने मैच की 50% फीस फाइं के रूप में देनी पड़ती थी वो इस लिए क्योंकि ये एक अलकोहल कंपनी के लगे हुए लोगो वाली जर्सी को नहीं पहनते थे क्योंकि ये नहीं चाहते थे कि इनके द्वारा अलकोहल जैसी चीज का प्रचार हो अपको पता हैं इंटनेशनल स्पेस स्टेशन जो है वो अब तक की बनाई दिली तब से मेहंदी चीज है इसको बनाने में वन हंड्रब सिक्टी बिलियन डॉलर यानी की करीब बारह लाद करोड रुपे खर्च हुए थे Fact No.7 दोस्तों आपकी स्क्रीन पर जिस बंदे का फोटो दिखाया गया है इसका नाम हमजा बैंडलाज है ये एक हैका है जिसने एक बार 217 बैंको को हैक करके 4000 मिलियन डॉलर का घपला किया था और उन सारे पैसों को अफ्रीका के गरीब लोगों में बात दिया और उसको इस अफ्राब के लिए फांसी की सजा सुनाई गई कि आप इसकी फांसी वाले दिन की फोटो को देख सकते हैं इसी के साथ दोस्तों हमारी वीडियो समाप्त होती है दोस्तों हमारा चैनल 1000 सब्सक्राइब उसके बहुत ही करीब है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी दबा देख किसे ही अपना ख्याल रखे